नमस्कार, आदाब। न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। प्रदूषण के कारण निर्माण कार्य बंद होने पर मजदूरों ने की मुआवजे की मांग। श्रीनगर एनकाउंटर में तीन स्थानीय निवासी समेत चार की मौत। सुप्रीम कोर्ट ने लगाई त्रिपुरा हिंसा में यूएपीए में नामित किए गए पत्रकार और वकीलों की गिरफ्तारी पर रोक। गुजरात के प्रमुख शहरों की सड़कों पर नहीं बिकेगा मांसाहारी खाना। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 10,000 से ज़्यादा नए मामले। दिल्ली सरकार ने दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए दिल्ली में सभी तरह के निर्माण कार्यों पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसी तरह दिल्ली से सटे हरियाणा और पंजाब में भी निर्माण कार्य पर रोक लगा दी गई है। मगर ये सब करते हुए दिल्ली के भवन निर्माण मजदूरों के बारे में ज़रा भी नहीं सोचा गया और सीधा एक झटके में इन मजदूरों की रोजी रोटी छीन ली गई। इस सवाल को लेकर मजदूर संघ सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं, जहां मजदूरों के लिए काम बंद होने पर मुआवजे की मांग की गई है। एनडीटीवी की एक रिपोर्ट के मुताबिक उनकी ओर से कहा गया है कि निर्माण गतिविधियों पर पूर्ण रोक लगाना उचित नहीं है। गैर प्रदूषणकारी निर्माण गतिविधियों को इजाज़त मिलनी चाहिए। निर्माण पर अचानक पूर्ण प्रतिबंध लगाने से गंभीर वित्तीय नुकसान और उत्पीड़न होता है। उन्होंने कहा कि दिल्ली और हरियाणा सरकार भवन निर्माण श्रमिकों के लिए काम बंद होने के दिनों में अनुग्रह राहत योजनाएं तैयार करें। प्रतिबंध लगाने से पहले पंद्रह दिन का नोटिस भी दें। मजदूरों ने कोर्ट में दिल्ली एनसीआर प्रदूषण मामले में पक्षकार बनाने की भी मांग की है। श्रीनगर के हैदरपुरा में सोमवार को हुई एक मुठभेड़ में तीन सिविलियन समेत एक कथित मिलिटेंट की मौत हो गई। पुलिस का दावा है कि तीनों सिविलियंस मिलिटेंट्स के मददगार थे, मगर परिवार ने ऐसे किसी भी तरह के लिंक से इनकार किया है। ऑपरेशन में मारे गए डॉक्टर मुदस्सिर गुल और अल्ताफ भट्ट की वहां स्थित एक कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में दुकानें थी। डेंटल डेंटल सर्जन मुदस्सिर गुल इस कॉम्प्लेक्स में कंप्यूटर सेंटर चलाते थे। वहीं अल्ताफ इस इस कमर्शियल कॉम्प्लेक्स के मालिक थे और वहां हार्डवेयर और सीमेंट की दुकान भी चलाते थे।
ये कोई दहशतगर्द नहीं था, ये आम इंसान था। इसका दो बच्चे हैं। ये यहाँ रात आव यह नेब्र पे यह पन्निस ऑफिसस मज यह न्यूक बेगुनाह बेतकसीर डॉक्टर मुदस्सिर। ये कोई ये दहशतगर्द नहीं था, ये कोई ये नहीं था, ये अपने ऑफिस में था, काम कर रहा था।
एलजी साहब से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मेरे को इंसाफ चाहिए। अगर मेरा भाई किसी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन से कोई इन्वॉल्वमेंट है तो आप मुझे सज़ा दीजिए, वरना मेरे को इंसाफ चाहिए। और दूसरी रिक्वेस्ट मेरे मेरी एलजी साहब से है कि मुझे डेड बॉडी वापस चाहिए, क्योंकि वो कोई मिलिटेंसी में इन्वॉल्व तो नहीं था, वो एक मंजा हुआ बिजनेसमैन था।
घर वाले का चूँकि उसके घर में हाइडआउट था, मिलिटेंट रहता था, इसलिए उसको हम लोग हार्बरिंग में उसको आ, उसको इंक्लूड करेंगे, उसको हम लोग ओ में काउंट करेंगे। लेकिन उसका क्रॉस फायरिंग में डेथ हुआ है, हम लोग का अफसोस है। हम लोग चाहते तो उसको बचा सकते थे, बहुत प्रयास किया गया लेकिन बचाना मुश्किल था क्योंकि दोनों साइड से फायरिंग हो रहा था। लेकिन मुदस्सर जो था ये हार्डकोर टेररिस्ट का ये टॉप रैंकेड ये ओ के हैं, टेररिस्ट था, ये मिलिटेंसी में काफ़ी इन्वॉल्व था।
अल्ताफ की लाश को वापस करो, वापस करो। अल्ताफ की लाश को वापस करो, वापस करो। मुदस्सिर की लाश को वापस करो, वापस।
प्लीज़ मेरे मुदस्सिर को वापस लाओ, मेरे मुदस्सिर की शक्ल दिखाओ। वो कोई टेररिस्ट नहीं था, वो कोई ओ जी डब्ल्यू नहीं था। मैं बार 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 एक ही बात बोल रही हूँ, if he was an OGW, if he is really an OGW, if you have proper documentation, proper proof, if you are, if you properly know he is an OGW, kill me first, then kill my daughter. I am giving you proper authority, full authority, kill us both. Because I know he wasn't an OGW, he wasn't a terrorist, वो कुछ नहीं था, वो कोई गलत इंसान नहीं था। He wasn't earning money illegally, he wasn't doing anything illegal. Creta Creta खजहस मुल्कस गाड़ी मज सारा मुजाहिद ही लोग बोल रहे हैं अपनी गाड़ी में मिलिटेंटों को लेता था, उसने परसों वो गाड़ी लाई है, वो भी फाइनेंस पे है। सह ओस न कांह यूत हरी सिंह, सह ओस न कांह यूत बोड़ दुनियादार, सह ओस पन मजदूर मशगत करान, पनुन अयाल ओस पालान, वो अपने अपने बच्चों को पालता था, अपनी बीवी को पालता था, अपने माँ बाप को पालता था। मेरी बेटी के साथ अच्छा करो।
सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को त्रिपुरा हिंसा में गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम यानी यूएपीए के तहत आरोपी बनाए गए दो वकीलों और एक पत्रकार की गिरफ्तारी पर रोक लगाने का फैसला सुनाया है। इसी के साथ कोर्ट ने मामले में त्रिपुरा पुलिस से यूएपीए लगाने के लिए जवाब भी मांगा है। आपको बता दें कि इसी मामले में दो वकीलों मुकेश कुमार, अंसारुल हक अंसारी और न्यूज़क्लिक के पत्रकार श्याम मीरा सिंह ने यूएपीए के कठोर प्रावधानों के तहत दर्ज आपराधिक मामले रद्द करने का अनुरोध किया था।
सुप्रीम कोर्ट ने पिछले हफ्ते ही उनकी याचिका पर सुनवाई पर सहमति जता दी थी। त्रिपुरा में अल्पसंख्यक समुदाय के पूजा स्थलों के खिलाफ की गई हिंसा को लेकर सोशल मीडिया पोस्ट के आधार पर उच्चतम न्यायालय ने वकीलों, पत्रकारों और मानवाधिकार कार्यकर्ताओं समेत 102 लोगों के खिलाफ यूएपीए का मुकदमा दर्ज किया है। अहमदाबाद नगर निगम ने शहर की मुख्य सड़कों से मांसाहारी भोजन बेचने वाले सभी स्टॉल हटाने का फैसला किया है। इस कदम के बाद वह ऐसा करने वाला राज्य का चौथा नगर निकाय बन गया है। इंडियन एक्सप्रेस ने बताया कि कैसे पहले राजकोट, वडोदरा और भावनगर निकायों के राजनीतिक नेताओं ने मांसाहारी खाने के ठेलों आदि को हटाने के लिए निर्देश जारी किए हैं। एक तरफ मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल का कहना है कि उन्हें मांसाहारी खाने से कोई आपत्ति नहीं है, मगर सड़कों पर मांसाहारी खाने का स्टॉल लगाने वाली रेहड़ी पटरी वालों की रोजी रोटी खतरे में आ गई है। सैकड़ों की संख्या में रेहड़ी पटरी वाले अहमदाबाद में मांसाहार खाने के स्टॉल लगाते हैं, मगर अब जाहिर तौर पर उनका जीवन यापन मुश्किल में पड़ा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 17 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 10,000 से ज़्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन में 301 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 12,134 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में करीब बाईस सौ मामलों की कमी हुई है। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर अब तीन करोड़ चवालीस लाख के करीब हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख चौंसठ हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ अड़तीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक लाख अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार कोरोना वैक्सीन की अब तक 113 करोड़ अड़सठ लाख से ज़्यादा डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से सड़सठ लाख से ज़्यादा वैक्सीन की डोज बीते 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।